के खास वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप एक पीतल का बर्तन यूज़ करते हैं या तांबे का बर्तन यूज़ करते हैं, उसको क्लीन करना चाहते हैं, बहुत ही चमकदार बनाना चाहते हैं, तो ये वीडियो खास तौर पे आप लोगों के लिए। Well hey guys, welcome back, I am back with another new new video. मेरा नाम है Ashish Kumar. आज के खास वीडियो हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप पीतल या स्टील या सिल्वर या किसी तरीके का आयरन या अल्मोनियम या ब्रास का बर्तन यूज़ कर रहे हैं तो उसको बहुत ही आसान तरीके से आप इसको आसान से आसान तरीके से चमका सकते हैं, चाहे वो क्रॉपर का बर्तन हो या कोई भी चीज़ का है। आप आराम से इसको यूज़ करना बहुत ही आसान होता है। तो ये wounder Fresh के तरफ से आने वाला Shining Powder है जो बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है। P three E three F जो है फार्मूला है इसके अंदर बहुत पच्चीस साल से बहुत टाइम से ये कस्टमर्स के बीच में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और बहुत ज़्यादा लोग इसे यूज़ कर रहे हैं। तो पीछे तरीका बताया गया, डायरेक्शन ऑफ यूज़ बताया गया है और आराम से थोड़ा सा आप लीजिए, पहले तो बर्तन को क्लीन कर लीजिए, फिर उसको आराम से इसको मैश करके हल्के हाथ से आपको लगाना है और आराम से आपको जो बर्तन है बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन हो जाएगा। इसके अदर बहुत सारे प्रोडक्ट्स अलग-अलग भी आते हैं जो आपको फ्लोर क्लीनिंग के लिए या फ्लश क्लीनिंग के लिए भी इस टाइप्स के मटेरियल हैं जो क्लीनिंग पर्पज से जितने भी प्रोडक्ट्स आते हैं हाउस होल्ड में, यानी रोज़मर्रा में जो आप यूज़ करते हैं, चाहे ड्रेन क्लीनर है, यहाँ पे ये चीज़ है, कई बार होता है कि आपकी नालियाँ जाम हो जाती है तो उसमें ड्रेन क्लीनर है, तो ये इनके एक्स्ट्रा जो है प्रोडक्ट्स हैं वो आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं। और इस पर फ्रेगनेंस भी अच्छा है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेस वाटर नीड होता है, हल्का सा सेफ फॉर हैंड है या नहीं, आप हाथों से धो रहे हैं तो ऐसा नहीं कि कुछ अलग से ग्लव्स पहन के आपको धोना पड़ेगा, तो ये भी चीज़ें नहीं है। I think चालीस से पचास रुपए की इन बिटवीन आता है, प्राइसिंग मिट चुकी है, लेकिन आप इसको खरीदेंगे तो बहुत ही आसान तरीके से wounder Fresh आप बोलिएगा तो आपको डेफिनेटली आपके आसपास की दुकानों में आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे मैं प्राइसिंग देखने की कोशिश करता हूँ तो क्या होता है कि जब खरीदते हैं तो उस टाइम ध्यान था, लेकिन अभी क्या है कि मिट गया है तो आप उस वही हिसाब से सोच, सोच लीजिएगा कोई चालीस पचास रुपए के इन बिटवीन होगा प्राइसिंग। और ये जो खासतौर पे वीडियो है उन लोगों के लिए जो घरेलू तौर पे बहुत सारे तांबे या पीतल के बर्तन यूज़ करते हैं और वो चाहते हैं कि उनके जो बर्तन हमेशा चमकते रहे, तो इस चीज़ को जरूर ट्राई कर सकते हो। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी। छोटा सा वॉक राउंड था कि अगर आप इस टाइप का कुछ दिख रहे हैं तो wounder Fresh आपको बहुत मदद करेगा आपकी बात बर्तनों को चमकाने में, चाहे वो सिल्वर है, कॉपर है या तांबे के बर्तन है, तो वो आपको एक अच्छा सा एक एक्सपीरियंस देने वाला है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई। सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कुछ पूछना जरूर पूछे, कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। Thank you so much.